हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. एक कॉमन सी बात जो लोगों के बीच है और लोग बोलते भी हैं, इवन डॉक्टरों से भी बोलते हैं, इवन क्लिनिक में भी बोलते हैं, मेरे से भी लोगों ने डायरेक्टली ये बात कही कि हॉस्पिटल नहीं जाएंगे, हॉस्पिटल गए तो हम वापस नहीं आएंगे, हॉस्पिटल में डेथ हो जाती है, हॉस्पिटल में लोग मर जाते हैं, हॉस्पिटल में लोग बचते नहीं। तो इस तरह की बात जो COVID-19 इन्फेक्शन के पेशेंट हैं उसमें ये बहुत कॉमन सी बात है जो आजकल लोग बोलते भी हैं और क्लियरली भी बोलते हैं। मैंने पिछले कुछ समय से एक चीज़ देखी है कि जब हम पेशेंट को बोलते हैं कि भाई आप सीरियस कंडीशन में आते हैं और आपको कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, या आपको कोमॉर्बिडिटी है या एजिंग है आपको, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखिए और हॉस्पिटल में आप जाके एडमिट हो जाइए या फिर आप हॉस्पिटल में आपको जाना पड़ेगा। तो लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड ये बोलते हैं कि हम कुछ भी करने के लिए तैयार हैं लेकिन हॉस्पिटल नहीं जाएंगे, हॉस्पिटल में लोग मर जाते हैं, हॉस्पिटल से लोग वापस नहीं आते। तो इसके पीछे क्या रीज़न है और ऐसा क्यों हुआ? मेरे जितने भी पेशेंट मैंने पिछले एक साल में देखे जब से COVID-19 इन्फेक्शन आया है, सभी पेशेंट ठीक हो गए और 90% पेशेंट माइल्ड टू मॉडरेट रहे, लेकिन 10% पेशेंट सी-, सीरियस भी रहे और 10% जो सीरियस पेशेंट थे वो भी ठीक हो गए। पिछले एक साल में टोटल 10 पेशेंट को हॉस्पिटल रेफ़र करना पड़ा, जिसमें कोमॉर्बिडिटी थी, लोग एजिंग पे थे और उनको diabetes थी या दूसरे रीज़न थे और उनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी जिसको हम क्लिनिक में मैनेज नहीं कर सकते थे। अदरवाइज़ क्लिनिकल CONSULTATION से ही ठीक हो गए लोग और लोगों को मैंने डेली बेसिस, अ, COUNSELING किया, उनको डेली बेसिस जो पैरामीटर है उन पे ध्यान रखने के लिए बोला, proper liquid diet, proper rest और proper motivation and the COUNSELING। और, अ, जो एक साल में जो मैंने एक चीज़ महसूस की कि प्रॉपरली यदि डॉक्टर टच में रहे डेली, पेशेंट से डेली थोड़ा सा 5 टू 10 मिनट भी यदि बात कर पाए पेशेंट, या 2 मिनट भी इवन बात कर पाए, या जो लोग, अ, मैंने व्हाट्सएप पे लोगों को कनेक्ट रखा, लोगों को डेली बेसिस मैंने मॉनिटर किया और हर 3 दिन के बाद उनको, अ, एक CONSULTATION दी और क्लियरली चीज़ों को ध्यान रखा, पैरामीटर को देखा, जैसे ब्लड प्रेशर है, आपका शुगर लेवल है, पल्स रेट है, ऑक्सीजन सेचुरेशन है, और उनका जो फूड था, उनका जो प्रॉपर एक फिजिकल लेवल था, एक इमोशनल जो मेंटल स्टेट था, उसको ठीक रखा हमने COUNSELING से, तो वो बिल्कुल क्लिनिकल केयर से ही सब पेशेंट ठीक हो गए। मैंने लगभग 1000 पेशेंट को देखा टोटल, जिसमें से 90% पेशेंट माइल्ड टू मॉडरेट ही थे, बट 10%, अ, पेशेंट सीरियस थे, लेकिन सीरियस पेशेंट भी बिल्कुल ठीक हो गए। और हमने मैक्सिमम केसेस में स्टीरॉयड का सहारा नहीं लिया। 90% पेशेंट को हमने विदाउट स्टीरॉयड ही नॉर्मल मेडिकेशन के साथ रखा, उनके पैरामीटर को मैनेज किया। तो अब मैं आता हूँ एक दूसरी बात पे कि हॉस्पिटल में क्यों डेथ ज़्यादा हुई, हॉस्पिटल मैनेजमेंट में क्या गड़बड़ हुई, क्या गड़बड़ पेशेंट के लेवल पे हुई और क्या गड़बड़ हुई वहाँ पे पेशेंट को मैनेज करने में, पेशेंट को ट्रीट करने में। जो सबसे पहली गड़बड़ लोगों ने की कि लोगों ने स्टीरॉइड खाए without a doctor recommendation and without a clinical need, कोई ज़रूरत भी नहीं थी लेकिन लोगों ने ओवरडोज भी किया। और सबसे गलत जो काम किया लोगों ने, स्टीरॉइड भी खाया, एंटीबायोटिक भी खाया और उसके साथ काढ़ा या कुछ गर्म देसी दवाइयाँ वो भी उन्होंने ली। इसका रिजल्ट ये हुआ कि आफ्टर फाइव या seven days immediately oxygen saturation कम हो गया और फिर उसको मैनेज करना बहुत मुश्किल हो गया। दूसरा पॉइंट ये रहा कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा लेट हॉस्पिटल पहुंचे या उन्हें हॉस्पिटल से सपोर्ट नहीं मिला या बेड नहीं मिला या व्यवस्थाएं ख़राब थी, तो इतनी देर हो गई कि उसके बाद डॉक्टर के लिए भी पेशेंट को बचा पाना मुश्किल हो गया। अब तीसरे लेवल पे जो हॉस्पिटल के अंदर जो गड़बड़ हुई, कुछ पेशेंट को हाई स्टीरॉइड डोज से diabetes यानी शुगर लेवल बढ़ गया और उसका शुगर लेवल मैनेजमेंट प्रॉपरली नहीं हुआ। एक साथ लोड बढ़ने से नया स्टाफ आ गया, कुछ लोग थक गए, कुछ लोग बीमार हो गए और मॉनिटरिंग नहीं हुई, मतलब प्रॉपर फॉलोअप सिस्टम नहीं रहा, मॉनिटरिंग नहीं रही क्योंकि डॉक्टर्स कम थे, हॉस्पिटल में लोड बहुत ज़्यादा था। आप कल्पना करिए कि जहाँ पे पचास पेशेंट की कैपेसिटी है वहाँ पे दो से या तीन से या पाँच से पेशेंट एडमिट करने पड़े, तो आप उसको कैसे मैनेज करोगे? ये एक रीज़न रहा। उसके बाद एक जो सबसे बड़ा फैक्टर था, एक फियर साइकोसिस रहा, यानी एक डर की स्थिति बनी रही। फियर ने बहुत ज़्यादा डैमेज किया, उससे स्ट्रेस बढ़ा और स्ट्रेस से diabetes यानी शुगर लेवल बढ़ गया और वो कॉम्प्लिकेटेड हो गया और फिर वो मैनेज भी नहीं हो पाया। तो ये सब रीज़न रहे हॉस्पिटल के अंदर कि जो चीज़ें बिगड़ी और उससे बहुत सारे पेशेंट की डेथ हो गई। और फिर मीडिया में कुछ लोगों ने वीडियो बनाए, कुछ लोगों ने जो कि पढ़े लिखे नहीं हैं, जिनको क्लिनिकली साइंटिफिक नॉलेज नहीं है, उन्होंने इस बात को दूसरी तरीके से सर्कुलेट किया कि हॉस्पिटल में पेशेंट मर जाते हैं या एलोपैथी उसको नहीं बचा पाती या फिर वो मेडिसिन कोई नहीं है हमारे पास। ऐसा नहीं है। जो नॉर्मल रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस में मेडिसिन काम करती थी वो COVID-19 इन्फेक्शन में भी काम करती हैं, वैसे ही काम करती हैं, लेकिन कुछ केसेस में स्टीरॉइड की ज़रूरत पड़ती है, कुछ केसेस में ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, कुछ केसेस में एडवांस केयर की ज़रूरत पड़ती है। बट ऐसा नहीं है कि सारे पेशेंट में ज़रूरत है। 90 परसेंट पेशेंट नॉर्मल ट्रीटमेंट से, क्लिनिकल केयर से ही ठीक हो जाते हैं और फिजिशियन ही उसको ट्रीट कर सकता है, नॉर्मली ठीक कर सकता है। मैक्सिमम केसेस जो माइल्ड टू मॉडरेट होते हैं उन्हें आयुर्वेदिक फिजिशियन भी देख सकता है, एलोपैथिक फिजिशियन भी देख सकता है और होम्योपैथिक फिजिशियन भी देख सकता है। और आप with the consultation of the doctors आप खुद अपने को टेक केयर कर सकते हैं, घर में रह के भी ठीक हो सकते हैं। तो कुछ चीज़ें गलत हुई, उन गलत चीज़ों से हमें बचना है और आगे अब हमें ये ध्यान रखना है कि हम स्टीरॉइड ना लें अननेसेसरी और बहुत ज़्यादा डिले ना करें, टाइम से ही डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, टाइम से ही टेस्ट करा लें और डॉक्टर जो गाइडलाइन आपको देता है वो आप फॉलो करें। खुद से आप अपने पे एक्सपेरिमेंट ना करें और एंटीबायोटिक और स्टीरॉयड के साथ कभी भी आप देसी नुस्खे या काढ़े का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इन दोनों के एक साथ इस्तेमाल से आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन होता है और ऑक्सीजन सेचुरेशन इमीडिएटली घट जाती है, जिससे कि बाद में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। Thank you very much and take care yourself.